A very warm good morning to all. So today we are discuss about our new chapter, chapter number one of class 8th rational number. Okay बेटा, तो अभी बेटा हमारे पास introduction में उन्होंने बोला हुआ है, इस चैप्टर की introduction पढ़ते हैं बेटा। सबसे पहले in mathematics we frequently come across simple equation to be solved. ठीक है, सबसे पहले हम सिंपल इक्वेशन लेते हैं बेटा, उसको हम अभी सोल्व करेंगे। X plus two equal to thirteen. ठीक है, x plus two equal to thirteen. अभी हमने क्या निकालना है, x की वैल्यू निकालनी है। अगर हम x की वैल्यू निकालेंगे तो हमारे पास टू है, उसके साथ कैरी हुआ। अगर हम टू को इस साइड ले जाएंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, यहाँ पे टू हो जाएगा। टू होने के बाद हम थर्टीन में से टू माइनस करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, इलेवन। जब इलेवन आ गया हमारे पास बेटा, तो x कहाँ पे सेटिस्फाई कर रहा है, इलेवन वैल्यू पे। और उन्होंने बोला the solution of eleven is a natural number. तो हमारे पास क्या हो गया, x का सोल्यूशन नेचुरल नंबर में। नेक्स्ट बेटा होल नंबर, होल नंबर कहाँ से, जीरो से स्टार्ट होंगे, और जीरो की वैल्यू निकालने के लिए हमें इक्वेशन दी हुई है उन्होंने, x plus five equal to five. अगर हम फाइव को इस साइड ले जाएं नेगेटिव फाइव हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा, जीरो। तो हमारे पास होल नंबर का पता चल गया। फिर हमारे पास बेटा इंटीजर आ गए, तो इंटीजर कैसे निकलेंगे, अगर हम एटीन को इधर ले जाएं तो माइनस एटीन हो जाएगा। माइनस एटीन होने की वजह से यहाँ पे x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, माइनस थर्टीन। तो ये क्या शो कर रहा है, negative integer. This is the negative integer. Second one बेटा हमारे पास उन्होंने बोला two x equal to three. अगर हम देखें कि x equal to three by two हो जाएगा। कैसे कि बेटा यहाँ पे जो कैरी इसके साथ मल्टीप्लिकेशन में है, जो भी हमारे पास चीज़ मल्टीप्लिकेशन में होती है इस साइड आके कहाँ पे चली जाती है, डिवाइड में चली जाएगी। ठीक है, अभी बेटा अब ये देखो, ये देखने वाली चीज़ है, हमारे पास इक्वेशन है five x plus seven equal to zero. अभी हम इस इक्वेशन को सोल्व करें अगर, तो अगर हम देखें इसको कि अगर प्लस का सेवन आ तो उस साइड जाके क्या हो जाएगा, प्लस का सेवन उस साइड जाके क्या हो जाएगा बेटा हमारे पास माइनस सेवन। ठीक है, तो क्या हो जाएगा माइनस सेवन इक्वल टू, और इस साइड हमारे पास फाइव एक्स ही रहेगा। ठीक है, हमारे पास क्या रहेगा, five x equal to minus seven. अगर x की वैल्यू निकालें तो माइनस सेवन बाय फाइव। ठीक है, तो ये सोल्व करके हमारे पास आ गया इन रैशनल फॉर्म में। ठीक है, this is the rational form. अगर हम देखा तो इसको जब हमारे पास, मैंने सबसे पहले स्टार्टिंग में बोला आपको कि जब पी एंड क्यू की फॉर्म में हमारे पास होगा तो वो क्या होगा, rational number. ओके, अभी बेटा हमने पढ़ना, we have already see basic operation on rational number. अभी हमने बेसिक ऑपरेशन पढ़ने हैं बेटा rational number पे कौन से होते हैं। We not try to explore some property of operation on the different type of number seen so far. Different type of number लेते हैं, जैसे हमारे पास बेटा आ गई प्रॉपर्टीज़ आ गई, ये मेन है बेटा आपके लिए प्रॉपर्टीज़ पढ़ना। सबसे पहले बेटा क्लोजर property है हमारे पास, उसमें क्या आ जाएगा, first of all whole number. तो होल नंबर बेटा कैसे होगा, जैसे कि हमारे पास zero plus five equal to five, four plus seven equal to eleven, तो ये हमारे पास क्या कर रहा है, rational number. फिर आगे बेटा हमारे पास सब्ट्रैक्शन, सब्ट्रैक्शन तो सबको करनी आती है, five minus seven equal to minus two. क्यों? क्योंकि नेगेटिव जो हमारा वो लार्जर टर्म के साथ कैरी हुआ है। मल्टीप्लिकेशन बेटा zero into three zero, three into seven twenty one. Division बेटा अभी हम डिवीज़न करके देखें तो हमारे पास नोट क्लोज अंडर डिवीज़न, ठीक है, which is not whole number. अभी ये होल नंबर नहीं होगा ना, ये होल नंबर नहीं होगा। अगर हमारे पास ये कर देते टू डिवाइडेड बाय फोर, तो अभी हम क्या करते फोर डिवाइडेड बाय टू, तो कितना हो जाता टू, ये क्या हो जाता whole number, four divided by two, ठीक है। अभी बेटा हमारे पास आ गए इंटीजर। इंटीजर को देखें बेटा, अगर हम ऑपरेशन हमने देखने हैं, ऑपरेशन हमारे पास दिए हुए हैं एडिशन का, minus six plus five minus five minus one, वो कैसे बेटा कि माइनस सिक्स के साथ नेगेटिव कैरी हुआ और प्लस फाइव के साथ, और सिक्स फाइव से बड़ा, minus seven plus minus five, तो क्या होगा बेटा minus seven plus minus five, minus seven plus minus five, ठीक है, माइनस फाइव, तो क्या बन जाएगा बेटा माइनस सेवन और ये प्लस और minus minus five, minus seven और माइनस फाइव बेटा माइनस इलेवन, तो ये हमारे पास नेगेटिव इंटीजर आ गया। अभी बेटा हमारे पास आ गई सब्ट्रैक्शन, सब्ट्रैक्शन को तो पता ही है। और ये बेटा हमने रिमार्क्स जरूर पढ़ना है, integer are close under condition, integer are close under subtraction, ठीक है। फिर बेटा हमारे पास मल्टीप्लिकेशन डिवीज़न हमने किया, सेम ही है बेटा। अभी हमारे पास मेन जो टॉपिक है वो आ गया rational number, जिस जो हमारा चैप्टर है। चैप्टर में बेटा recall the recall that a number which can be written in the form of P and Q. मैंने बताया आपको जब भी हमारे पास पी एंड क्यू की फॉर्म में हम रिटर्न करते हैं नंबर को, वो क्या हो जाते हैं rational number. इसमें पी और क्यू हमारे पास इंटीजर हो सकते हैं, मगर जो हमारे पास क्यू है वो is not equal to zero, वो जीरो नहीं हो सकता। अगर वन बाय जीरो को बोले जाए, बोला जाए तो ये rational number है, no, this is not rational number, ठीक है। For example minus two by three, nine by seven, nine by minus five are rational number since the number zero minus two four can be written in the form of P and Q, there are also rational number, ठीक है।
ये भी rational Number है क्योंकि जिसके नीचे कुछ नहीं होता उसके नीचे वन होता है, जीरो तो लेते नहीं हैं हम किसी के नीचे, ठीक है। You know how to add rational number, let's add a few pair. अभी हम ऐड करेंगे थोड़े rational Number को। जैसे बेटा हमारे पास फर्स्ट सम दिया हुआ है three by eight plus minus five by seven, ठीक है। अगर हम देखें बेटा हमारे पास जो डिनोमिनेटर है वो सेम नहीं है, डिफरेंट है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसका एलसीएम, एलसीएम लेंगे सबसे पहले। डिनोमिनेटर सेम नहीं है तो एलसीएम एट और सेवन, टू फोर सेवन का सेवन ही, फिर टू, फिर टू, फिर सेवन, ठीक है, फिर टू, फिर one and seven, seven to या फोर्टीन, फोर्टीन टू या ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट टू या फिफ्टी सिक्स। तो हमारे पास एलसीएम कितना आ गया, फिफ्टी सिक्स। अभी बेटा आपको पता जब हमारे पास एलसीएम आ जाता है फिर एलसीएम को सबसे पहले इसके साथ डिवाइड और ऊपर वाली टर्म के साथ है न्यूमिनेटर के साथ मल्टीप्लाई, वही किया, फिफ्टी सिक्स को किया एट के साथ डिवाइड। अभी हम क्या करेंगे, सबसे पहले फिफ्टी सिक्स को करेंगे एट के साथ डिवाइड, तो हमारे पास सेवन पे गया, ठीक है। अभी सेवन को करेंगे न्यूमिनेटर के साथ मल्टीप्लाई, तो सेवन को न्यूमिनेटर के साथ मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास कितना seven three twenty one, twenty one आ गया। अभी बेटा हमारे पास फिफ्टी सिक्स को किया सेवन के साथ डिवाइड और इसको उसके साथ किया मल्टीप्लाई, तो इसको किया हमारे पास आ गया एट और हमने किया एट माइनस फोर्टी, ठीक है। फिर हमारे पास ये आ गया ट्वेंटी वन प्लस ब्रैकेट में माइनस फोर्टी, जब जब माइनस फोर्टी आ गया तो बेटा अभी हमने इसको सोल्व किया तो हमारे पास minus nineteen by fifty six आ गया, तो ये हमारे पास क्या है, rational Number. ऐसे बेटा हमने मल्टीप्लिकेशन प्लस माइनस एलसीएम लेके सम करना पूरा सोल्व, ठीक है। अभी उन्होंने बेटा ये आपके लिए ये सम रखा है कि आप ये सोल्व करोगे तो आप ये सोल्व करके देखना बेटा। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इनका एलसीएम तो कितना आ जाएगा सेवेंटी सेवन, और उसको क्या करेंगे four into eleven plus six into seven, तो कितना हो जाएगा बेटा forty four plus seven six जा forty two divided by seventy seven, कितना हो जाएगा सिक्स एट और सेवेंटी सेवन, आपका ये आंसर हो जाएगा eighty six by seventy, eighty six by seventy seven. Okay बेटा, नेक्स्ट बेटा हमारे पास आ गया, उन्होंने बोला will the difference of two rational number be again a rational number we have. उन्होंने बोला अगर हम दो rational Number में डिफरेंस देखते हैं वो फिर से rational Number ही बनाएगा। यस बेटा, वो rational Number ही बनाएगा जब तक उसके डिनोमिनेटर सेम नहीं है, ठीक है। अगर सो डिनोमिनेटर सेम भी हो तब भी हमारे पास वो rational Number बना सकता है। वही किया हुआ है, सोल्यूशन देख लो इसका अच्छे से।
किया हुआ ना वही एलसीएम, फिर उसको ऊपर के साथ मल्टीप्लाई, फिर उसको सोल्व किया हुआ। नेक्स्ट बेटा उन्होंने बोला let us now see the product of two rational number. दो प्रोडक्ट लेंगे तभी भी वही काम होगा बेटा, फाइव थ्री फिफ्टीन और फोर टू जाए एट, वही हुआ ना। अभी यहाँ पे एलसीएम लेने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि मल्टीप्लिकेशन है तो हम सीधा मल्टीप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट बेटा डिवीज़न, डिवीज़न में क्या होगा बेटा, अगर डिवीज़न आप देखो अच्छे से तो हम क्या करते हैं डिवीज़न में बेटा minus five by three divide हो रहा है ना, अगर हम इसको मल्टीप्लिकेशन कर लें, ठीक है, तो ऊपर चला जाएगा फाइव और नीचे आ जाएगा टू। अगर हम मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो ये टर्म रेसिप्रोकल हो जाती है। जब ये रेसिप्रोकल होगी तो हमारे पास आंसर ये आ जाएगा ना, minus five into five minus twenty five and three two जा सिक्स। बेस्ट एंड सबसे शॉर्टकट मेथड है। डिवाइड को मल्टीप्लाई में चेंज करो, जो चीज़ कटती है उसको काटो, जो नहीं कटती उसको सीधा ही मल्टीप्लिकेशन कर दो। मल्टीप्लिकेशन का काम ही यही है कि सीधा मल्टीप्लिकेशन कर देना। नेक्स्ट बेटा हमारे पास आ गया कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। कम्यूटेटिविटी प्रॉपर्टी ये बेटा हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, तब तक आप यही देखो अपना और सम सोल्व करो, मल्टीप्लिकेशन, डिवीज़न, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, और जिनके डिनोमिनेटर सेम है उनको नहीं छेड़ना बेटा, उनको बिल्कुल भी नहीं चेंज करना। जिनकी डिनोमिनेटर नहीं सेम है उनका लो एलसीएम, जिनका डिनोमिनेटर सेम है उनका एलसीएम लेने की कोई ज़रूरत नहीं, उनको सीधा जैसे यहाँ पे एट है और यहाँ पे भी एट है, उनको सीधा एलसीएम एट रखो और उसको प्लस कर दो, ठीक है। जहाँ उनको माइनस हो रहे हैं माइनस कर दो, तो आपके पास minus two by eight answer आ जाएगा। Rational Number बेटा आपका इसी फॉर्म में आएगा। जब आपके rational Number के नीचे जीरो आने लग पड़ा डिनोमिनेटर में तो समझ लो वो rational Number नहीं है, वो rational Number नहीं है, ठीक है बेटा। यहाँ तक मेरे को लगता है आपको समझ आया होगा, इसलिए नेक्स्ट सम एक्सरसाइज के सम सोल्व करना स्टार्ट कर दो बेटा।